Everyone, welcome to Nayra study hub. आप सब कैसे हैं? आई होप कि आप सभी अच्छे होंगे और अपनी स्टडी को कंटिन्यू कर रहे होंगे। फ्रेंड्स, आज का जो लेक्चर है वो लेक्चर आपका डीएलएड फर्स्ट सेमेस्टर का जो विज्ञान सब्जेक्ट है यानी विज्ञान का कक्षा शिक्षण, इस पर डिस्कस करेंगे। इसके जो अति लघु उत्तरीय टाइप क्वेश्चंस हैं, आज इसके जो आज इसकी जो सीरीज है वो कंप्लीट हो जाएगी, यानी अति लघु उत्तरीय टाइप क्वेश्चंस की सीरीज कंप्लीट हो जाएगी। और सीरीज ये कौन सी कंटिन्यू कर रहे हैं, तो 2024 का जो संस्करण है उसको कंटिन्यू कर रहे हैं, ठीक है ना। तो चलते हैं, जो क्वेश्चंस रह गए हैं उनको भी देख लेते हैं, यानी इस चैप्टर में आपका कंप्लीट हो जाएंगे। उसके बाद आपके जो लघु उत्तरीय टाइप क्वेश्चंस है उसको कंटिन्यू करेंगे और उससे पहले जो और भी सब्जेक्ट के क्वेश्चंस हो जाते हैं उनको कंटिन्यू करेंगे। सो, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अभी चैनल पर आपने विजिट किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुंच सके। तो आज की सीरीज का जो फर्स्ट क्वेश्चन हो जाता है वो आपका हो जाता है, अलैंगिक जनन की पांच विधियां प्रकारों के नाम लिखिए। तो इसमें विखंडन हो जाता है, मुकुलन हो जाता है, खंडन हो जाता है, बीजाणुओं द्वारा और कायिक प्रवर्धन, ये हो जाती हैं। उसके बाद आपका हो जाता है घर्षण बल क्या होता है, यानी किन्हीं दो सतहों के संपर्क तलों के बीच सापेक्ष गति का विरोध करने वाले बल को क्या कहते हैं, घर्षण बल कहते हैं। जैसे आटा चक्की, आटा चक्की जो होती है तो उसमें इस तरह से पटा चढ़ा होता है, यहाँ पे मशीन होती है और यहाँ पे इंजन लगा होता है और ये इस तरह से घूमता, इस तरह से क्या होता है तो चक्की होती है और उसमें क्या होता है पटा लगा होता है और ये घूमता है। तो जब इसमें क्या होता है कि कह रहे हैं किन्हीं दो सतहों के संपर्क तलों के सापेक्ष गति का विरोध करने वाले बल को क्या कहते हैं, तो घर्षण बल कहते हैं। और इसमें घर्षण बल नहीं होता है तो सिर्फ ये चलेगा, यानी कि क्या है, ये जो इंजन लगा होता है ये चलता है लेकिन इस पर काम नहीं हो रहा होता, यानी ये पटा घूम नहीं रहा होता है, ये चीज होती है। उसके बाद आपको हो जाता है पेड़ पौधों में अलैंगिक प्रजनन विधियों के नाम लिखिए। तो रोपण या कलम लगाना, दाब और कलम ये हो जाते हैं। पत्तियों का मुख्य कार्य क्या है, तो प्रकाश संश्लेषण की क्रिया करना, यानी प्रकाश संश्लेषण की क्रिया में क्या करते हैं, ये अपना भोजन स्वयं बनाते हैं। कैसे बनाते हैं, तो six C O two plus twelve H two O और आपका क्या हो जाता है arrow C six H twelve और ओ हो जाता है और प्लस में आपका हो जाता है सिक्स एच टू ओ और प्लस सिक्स ओ टू ये हो जाता है, ठीक है ना। उसके बाद आपका क्या हो जाता है, घूमते हुए लट्टू में किस प्रकार की गति होती है, तो घूर्णन गति होती है। हमारे शरीर में कितनी ज्ञानेंद्रियां पाई जाती हैं, नाम लिखिए। आँख, नाक, कान, जीभ तथा त्वचा, ये ज्ञानेंद्रियां पाई जाती हैं। जलीय पौधों के तने एवं पत्ती की एक एक विशेषता बताइए। जलीय पौधों के तने के अंदर असंख्य खाली स्थान होते हैं जिन्हें वायुकोष्ठ कहते हैं, जिनमें वायु भरी रहती है, जैसे जलकुंभी, तालाब में कमल तथा कुमुदनी के पौधों के विभिन्न भागों को ध्यान से देखने पर मालूम होता है कि इसकी पत्तियां चपटी हैं और इनकी सतह मोम जैसी चिकनी होती है। इससे पत्तियां गीली नहीं होती हैं। चपटी होने के कारण ये पानी की सतह पर तैरती हैं और इसमें सूर्य के प्रकाश में भोजन का निर्माण संभव हो जाता है। आपने देखा होगा ये क्या कह रहे हैं कि जलीय पौधों के तने और पत्ती, तो आपने कमल का फूल देखा होगा, उसकी पत्तियां कुछ इस तरह से चौड़ी चिकनी जैसे लगता है इस पे मोम चढ़ा होता है। तो यही चीज़ हो जाती है कि इस पे पानी रुकता भी नहीं है, इस पे निकल भी जाता है और सूर्य के प्रकाश में अपना भोजन भी बना लेते हैं। तो इस तरह से ये हो जाता है और ये जल में इस तरह रह, रह पाते हैं। अगर और पत्तियां अगर जल में डाली जाएं तो वो क्या हो जाएंगी, वो सड़ गल जाएंगे, है ना। तो जो चीज़ जहाँ पे होती है वो उसके अनुकूल वहाँ पे होती है। जब उसका अनुकूलन उसको मिल जाता है तभी तो वो वहाँ पे रह पाता है। जैसे कहते हैं कोई मनुष्य है और क्या है, जब उस जो वातावरण चल रहा है उसके अकॉर्डिंग अगर ढल जाता है तो मनुष्य रह लेता है, अगर उसके अकॉर्डिंग नहीं ढल पाता है तो मनुष्य बहुत ही मुश्किल हो जाता है कि उस माहौल में रह पाए। तो ये चीज़ हो जाती है। तो वही चीज़ यहाँ पे भी हो जाती है कि जो जलीय पौधे हैं वो जल के अनुकूल हैं, जो स्थलीय पौधे हैं वो स्थल के अनुकूल है। ऐसे ही जो जंतु हो जाते हैं, जो जलीय जंतु होते हैं वो जल के अनुकूल है, अगर उनको बाहर निकाल दिया जाए तो वो जिंदा नहीं रह पाएंगे। और जो स्थल के जंतु होते हैं उनको जल में कर दिया जाए तो वो नहीं जिंदा जिंदा रह पाएंगे, है ना। और अगर और कोई कुछ जंतु ऐसे होते हैं जो जल में भी रह लेते हैं, अपने आप को ढाल लेते हैं, और कुछ आ, मतलब जल में भी रह लेते हैं और थल में भी रह लेते हैं, है ना। तो आप कमेंट कीजिएगा कि जल और थल दोनों में कौन सा जंतु रह लेता है। उसके बाद आपका हो जाता है क्वेश्चन है वृत्तीय गति व घूर्णन गति का एक एक उदाहरण दीजिए। तो वृत्तीय, वृत्त मतलब नाम ही से पता चला कि एक ये वृत्त है, जैसे गोला है, यहाँ पे गोल गोल बना होना चाहिए वृत्त, है ना। वृत्तीय गति और घूर्णन गति, घूर्णन गति अपने मतलब यहाँ पे इस तरह से अपनी कीली पे घूम रही है, तो यानी लट्टू का फिरना क्या है, घूर्णन गति है। लट्टू क्या होता है, इसकी ये कील होती है और ये लट्टू बना हुआ है, है ना। अब ये क्या कर रहा है, इसकी कील ये अपनी ही जगह पे घूम रही है। ऐसी तो पृथ्वी तो भी, पृथ्वी भी तो घूमती है ना, और सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का गति करना वृत्तीय गति कहता। अब जो सूर्य है, अब यहाँ पे देखिए बड़ा कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन, अगर आप इस तरह से कहीं पे पढ़ेंगे तो आपको कहेंगे कि ये वृत्तीय गति में भी है, घूर्णन गति में भी है, ये क्या है, लेकिन चीज़ों को समझिए। देखिए लट्टू का फिरना घूर्णन गति का उदाहरण है, ठीक है। इसी तरह पृथ्वी अपनी कीली पे यानी अपने अक्ष पे घूम रही है, तो ये क्या है, ये क्या हो जाता है, घूर्णन गति हो जाती है। लेकिन सूर्य के चारों ओर पृथ्वी का गति करना, अब वो क्या कर रही है, सूर्य के चारों ओर इस तरह से घूम रही है, तो ये क्या हो जाता है, ये वृत्तीय गति हो जाती है, ठीक है। उसके बाद आपका हो जाता है सरसों के पुष्प के विभिन्न अंगों के नाम लिखिए। तो जो सरसों के विभिन्न अंग हो जाते हैं, इसमें पुष्प, पुष्प मतलब फूल, वो तो आपको पता ही है, और फल, तना, पत्ती, प्राथमिक जड़ तथा द्वितीय जड़। अब ये प्राथमिक जड़ और द्वितीय जड़ क्या होती हैं, तो जैसे ये सरसों का पेड़ है, ठीक है, तो इसमें जो प्राथमिक जड़ें हैं यानी पहली जड़ें निकलती हैं, फिर उसके बाद इन जड़ों में भी बारीक बारीक जड़ें निकलती हैं, तो यही भाई सेकंड जड़ हो जाती हैं, है ना, तो ये चीज़ हो जाती है। उसके बाद आपका हो जाता है डॉक्टरी थर्मामीटर में हम मानव शरीर के डिग्री यानी सेल्सियस में किस सीमा के अंतर्गत ताप माप सकते हैं, तो डॉक्टरी थर्मामीटर में हम मानव शरीर के डिग्री सेल्सियस में 35 डिग्री सेल्सियस से 42 डिग्री सेल्सियस तक के ताप को माप सकते हैं, ठीक है। फिर क्वेश्चन आपका हो जाता है नेक्स्ट है, ये यहाँ पे मिसप्रिंट है, उसके मिसप्रिंट क्या मतलब देखिए हम पढ़ते हैं इसको। पेड़ पौधों में अलैंगिक प्रजनन की विधियों के नाम लिखिए। यहाँ पे ये लिखा हुआ है पेड़ पौधों पेड़ पौधों में अलैंगिक क्या है, अलैंगिक अलैंगिक प्रजनन प्रजनन की विधियां, ठीक है, प्रजनन की विधियां। तो इस तरह से आपका ये है क्वेश्चन और इसके नाम लिखने हैं। तो इसमें है पेड़ पौधों में अलैंगिक प्रजनन की विधियां, विखंडन हो जाता है, मुकुलन हो जाता है, खंडन हो जाता है, बीजाणुओं द्वारा हो जाता है और कायिक प्रवर्धन हो जाता है। तो इस तरह से है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, पौधों की पत्तियों में होने वाले संश्लेषण की क्रिया का समीकरण लिखिए। आप लोगों के लिए वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये सूत्र आता जरूर है, ठीक है ना। तो इसको बहुत अच्छे से आप लोग याद कीजिए, इसको कम से कम दो से तीन बार जब भी आप पढ़ा कीजिए तो इसको लिख के देखा कीजिए। जब लिख के देखेंगे तो क्या होगा कि चीज़ें बिल्कुल भी गलत नहीं होंगी और अच्छे से आप कर पाएंगे। और ये मान के चलिए क्वेश्चन पूछा ज़रूर जाता है।
तो यहाँ पे है सिक्स सी ओ टू, ये क्या है, कार्बन डाइऑक्साइड हो जाता है और ट्वेल्व एच टू ओ हो जाता है, जल पर्णहरित हो जाता है और ये सूर्य का प्रकाश और पर्णहरित यानी सूर्य के प्रकाश में ही तो बनाते हैं ना हरे पेड़ पौधे अपना भोजन। फिर उसके बाद है C six H twelve O यानी ग्लूकोज और प्लस है सिक्स एच टू ओ जल हो जाता है और सिक्स ओ टू यानी ऑक्सीजन ये हो जाता है। उसके बाद आपका क्वेश्चन है सेंटीमीटर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर एक कण आधा चक्कर लगाता है तो इस दशा में कण द्वारा तय की गई दूरी तथा विस्थापन ज्ञात कीजिए। तो कण द्वारा तय गई की गई दूरी टू आर बटे आपका टू हो जाता है, यानी यहाँ पे पाई है ये, ठीक है ना, पाई, और उसके बाद फोर पाई इसके यहाँ पे हो जाता है। विस्थापन एक्स और वाई बराबर आठ सेंटीमीटर यहाँ पे हो जाता है। उसके बाद यानी विस्थापन बराबर एक्स वाई बराबर आठ सेंटीमीटर। पुष्प के मुख्य चार भागों के नाम लिखिए। तो पुष्प के चार भाग आपके हो जाते हैं, पुष्प के चार मुख्य भाग हो जाते हैं बाह्य दल, दलपुंज, पुमंग तथा जायांग। पत्ती के प्रमुख भागों के नाम लिखिए। तो पत्तियों के मुख्य भाग हैं पर्णाधार, पर्णवृत्त, पर्णफलक। एक माइक्रोमीटर में कितने पिकोमीटर होते हैं? तो एक माइक्रोमीटर में दस की घात छः पिकोमीटर होते हैं। बेलन की लंबाई तथा वृत्त के व्यास मापन के लिए किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? तो बेलन की लंबाई तथा वृत्त के व्यास मापन के लिए वर्नियर कैलिपर्स यंत्र का उपयोग किया जाता है। गति का तृतीय नियम क्या है? उदाहरण के साथ समझाइए। इस नियम के अनुसार प्रत्येक क्रिया की उसके बराबर परंतु विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है। माना कि ए एवं बी दो पिंड एक दूसरे पर बल आरोपित कर रहे हैं। ए पिंड द्वारा बी आरोपित बल बराबर बी पिंड द्वारा ए पिंड पर विपरीत दिशा में आरोपित बल ये हो जाता है। घोड़ा गाड़ी को खींचते समय अपनी पिछली टांगों से पृथ्वी को पीछे की ओर दबाता है, ये उदाहरण इसका हो जाता है, जिससे प्रतिक्रिया के रूप में पृथ्वी घोड़े पर आगे की ओर बल लगाती है और गाड़ी आगे बढ़ जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका हो जाता है कि पदार्थ की कौन सी अवस्था है जिसमें पदार्थ का आयतन तो निश्चित होता है परंतु आकृति अनिश्चित होती है? तो द्रव्य। उदाहरण है दूध की कोई आकृति नहीं होती है, जितने बड़े बर्तन में रखा जाएगा उतनी ही आकृति हो जाएगी। इसी तरह जल भी है, है ना, तो ये आपका हो जाता है। उसके बाद आपका हो जाता है क्वेश्चन, दोलन गति किसे कहते हैं? उदाहरण सहित समझाएं। जब कोई वस्तु अपने मध्य स्थिति के दोनों ओर गति करती है तो इस प्रकार की गति को दोलन गति कहते हैं। उदाहरण जैसे झूले में झूलते हुए बच्चे की गति, किसी स्प्रिंग में लटके पिंड से गति, दीवार घड़ी के पेंडुलम की गति, ये हो जाती है। यौगिक किसे कहते हैं? यौगिक क्या है? तो जल है, है ना। यौगिक इसके बारे में भी पढ़ चुके हैं।
मृतजीवी से आप क्या समझते हैं? तो कुछ पौधे अपना भोजन स्वयं नहीं बना सकते, ये अपना भोजन मृत एवं सड़े गले पदार्थों से ग्रहण करते हैं। ऐसे पौधों को मृतजीवी कहते हैं, जैसे कुकुरमुत्ता आदि ये हो जाते हैं, क्योंकि ये पौधे क्या करते हैं, ये सड़े गले जो पदार्थ होते हैं उनको खाते हैं, यानी दूसरों पर निर्भर होते हैं, और इन्हीं पौधों को क्या कहते हैं, इनको मृतजीवी कहते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आपका ये सेशन कंप्लीट होता है और यहाँ पे अति लघु उत्तरीय टाइप क्वेश्चंस भी आपके कंप्लीट होते हैं। I hope आप लोगों को सेशन पसंद आया होगा, और अगर सेशन पसंद आया तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। और अगर अभी तक आप लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और न्यू हैं आप, आपने अभी विजिट किया है चैनल पर, तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कोई भी नोटिफिकेशन हो वो आप तक पहुँच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Thank you.